हेलो टीचर्स, एक बहुत ही कॉमन सी प्रॉब्लम आती है हम लोगों के सामने और वो है हमारे बच्चों की राइटिंग को लेके। ENGLISH टीचर को सबसे ज़्यादा इस चीज़ से जूझना पड़ता है कि उनके बच्चे स्टार्टिंग में, चाहे आप बात करें पहली, दूसरी, तीसरी कक्षा में, चाहे चौथी, पांचवी, छठवीं, सातवीं या हाई स्कूल या हायर secondary, हम लोग को बार-बार इस चीज़ को लेके थोड़ा सा परेशान होना पड़ता है कि हमारे बच्चों की राइटिंग अच्छी नहीं है या लेजिबल नहीं है या वो जो लिख रहे हैं वो राइटिंग बढ़िया दिखाई नहीं दे रही है। और इसका जो खामियाजा है वो इस रूप में निकलता है कि जब हमारे बच्चे exam में नहीं ठीक से लिख पाते हैं या उनकी राइटिंग ठीक नहीं होती या हम उनकी जो उन्होंने लिखा है उससे गलत अगर हम पढ़ते हैं तो वहाँ पे फिर हम उनके मार्क्स काटने लगते हैं और कई बच्चे बेहतर आंसर लिखने के बावजूद उतने मार्क्स स्कोर नहीं कर पाते। और ये भी एक हैबिट वाली बात है कि जैसे बच्चे की बचपन में राइटिंग अच्छी नहीं है और फिर वो उसी तरह से उसकी राइटिंग रह जाती है, बहुत हद तक वो अगर इम्प्रूव नहीं कर पाता तो फिर आगे जाके बोर्ड क्लासेस में उसको बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, जहाँ पे अगर राइटिंग अच्छी नहीं है तो एग्जामिनर ऐसे ही नंबर देते समय थोड़ा हाफ हार्टेड हो जाता है कि ये बच्चा जो है ये इंटेलिजेंट नहीं है या अच्छा नहीं है या इसका कैलिबर ENGLISH में उतना अच्छा नहीं है, तो फिर वो मार्क्स जहाँ उसको ज़्यादा मिलने चाहिए जितना वो डिजर्व करता है उतने मार्क्स उसको नहीं मिल पाते हैं। क्या करना चाहिए हमको इसके लिए? कभी आप लोगों ने कोई सो, चीज सोची है कौन सा चीज को हम अडॉप्ट करें आ, नीचे की क्लासों में, लोअर क्लासेस में, स्टार्टिंग में, कि हमारे बच्चों की राइटिंग जैसे जैसे वो बढ़ते जाएं वो और इम्प्रूव होती चली जाए। सबसे पहली चीज है कि टीचर की खुद की हैंड राइटिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए। देखिए, बुक में जो भी बच्चा पढ़ता है या देखता है वो सब कुछ प्रिंटेड होता है। एक फॉल्स नोशन जो हमारे दिमाग में काम करता रहता है कि अगर हमने एबीसीडी का चार्ट ला के क्लास में टांग दिया, उसके बाद हम सोचते हैं कि इसको देख के हमारा बच्चा बहुत सुंदर राइटिंग बना लेगा। ये बिल्कुल ही उस तरह सोचना हो गया कि बुक में जो भी प्रिंटेड है उसको देख के बच्चा अपनी राइटिंग सुधार लेगा। ऐसी कोई भी बात नहीं है। आपको एक मॉडल के तौर पे एक बेहतर हैंडराइटिंग का प्रदर्शन कक्षा में करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप उम्मीद कर पाएंगे कि आपको देख के आपके बच्चे की राइटिंग में सुधार होगा। तो ENGLISH टीचर की सबसे पहली जो खासियत होनी चाहिए वो होनी चाहिए उसकी साफ, लेजिबल, क्लियर, ब्यूटीफुल हैंडराइटिंग। अगर ये यहाँ पे कमी है तो आप कितनी भी अच्छी अंग्रेजी पढ़ा लें, आप कितनी भी अच्छी ENGLISH पढ़ा लें, कितना अच्छा आप बोल लें, कितना अच्छा आप बच्चों को समझा पाएं, लेकिन अगर आपकी राइटिंग अच्छी नहीं है तो ये मान के चलिए कि वहाँ पे बहुत बड़ा एक नेगेटिव पॉइंट है, एक नेगेटिव इम्पैक्ट है जो बच्चों के ऊपर पड़ रहा है।
आपकी राइटिंग एकदम साफ सुथरी, बोर्ड पे जो कुछ भी आप लिखें वो एकदम नीट एंड क्लीन और लेजिबल होना चाहिए। हम बच्चों की कॉपियों को लेके हमेशा इस तरह की चिंता व्यक्त करते रहते हैं कि बच्चों की कॉपी साफ नहीं होती, या उनकी राइटिंग ठीक से नहीं होती, या बहुत नज़दीक नज़दीक लिख दिया है, या बहुत दूर दूर लिख दिया है, या कुछ लेटर्स बहुत बड़े हैं, कुछ लेटर्स बहुत छोटे हैं, और जो भी कुछ दिख रहा है कॉपी में वो ऑल टुगेदर इतना खराब दिख रहा है कि उसको ये नहीं कहा जा सकता कि ये एक फेयर कॉपी है, एक साफ सुथरी अच्छी कॉपी है, प्रेजेंटेबल है, इसको किसी को दिखाया जा सकता है कि ये मेरे स्टूडेंट की कॉपी है। तो इसके लिए हम बच्चों पे जो भी हम सुधार चाहते हैं कि हमारे बच्चे की कॉपी इस तरह से हो, उसकी राइटिंग इस तरह से हो, वो इस तरह से लिखे, इस तरह का काम करे, इसके लिए सबसे पहले हमको अपने अपना असेसमेंट करना पड़ेगा कि हम कैसा कर रहे हैं। जैसे बच्चे की नोटबुक, बच्चे का जो कॉपी है वो बच्चे, उससे हमको बच्चे के बारे में पता चलता है कि हमारा बच्चा कैसा है इस विषय में। वैसे ही आपका जो ब्लैक बोर्ड वर्क है, आप जो भी कुछ काम ब्लैक बोर्ड के ऊपर करते हैं उससे पता चलता है कि आप कैसे टीचर हैं। तो ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चीज को थोड़ा ध्यान से सोचिएगा कि क्या ENGLISH टीचर के बतौर हम ENGLISH टीचर के रूप में काम करते हुए उस तरह से हम अपने आप को प्रेजेंट कर पा रहे हैं स्टूडेंट्स के सामने। हम ये सोचते हैं कि स्टूडेंट्स बहुत हमसे छोटे हैं और वो हमको जज नहीं कर रहे हैं, और यही हम गलत करते हैं। हर एक बच्चा जो आपकी कक्षा में बैठ रहा है, चाहे वो स्टैंडर्ड वन का बच्चा हो, चाहे वो स्टैंडर्ड ट्वेल्व का बच्चा हो या कॉलेज का बच्चा हो, वो अपने टीचर का लगातार असेसमेंट करता है। लगातार वो आपको असेस करता रहता है कि आप कैसा कर रहे हैं। वो आपको कॉपी करने की कोशिश करता है, और जब आपको लगता है कि उसकी राइटिंग खराब है और जब आप उसको टोकते हैं तो वो आपसे कह नहीं पाता। अगर उसको इतनी छूट होती तो वो बोल भी सकता था कि सर आप भी या मैडम आप भी बोर्ड पे तो ऐसा ही लिखते हैं। तो हमको यहाँ इस चीज को बहुत ध्यान देने की जरूरत है कि जो कुछ भी काम आप बोर्ड पे करते हैं या जिस चीज की अपेक्षा आपको अपने बच्चे से है, प्लीज आप खुद पहले वो काम करके बताइए। कुछ छोटी-छोटी चीजें हैं जिनको अगर हम ध्यान दें, हमें ऐसा लगता है कि इन चीजों को जानने की क्या जरूरत है, पर अगर उस पे हम अच्छी तरह से मेहनत कर लें, हमारा बेस, हमारा फाउंडेशन अच्छा मजबूत हो जाए, तो आगे हमको कहीं भी दिक्कत नहीं जाने वाली है।
वो सेल्फ बच्चे उस चीज को आगे बेहतर कर लेंगे, आपको देख के वो अच्छा काम कर पाएँगे। सबसे पहले हम बात करते हैं अल्फाबेट्स की। एक बात तो बिल्कुल आपके भी दिमाग में होगी कि किसी भी बच्चे की राइटिंग से आप उसको जज करते हैं। हालाँकि ये सही नहीं होता, क्योंकि राइटिंग कई बार ऐसा भी होता है कोई बच्चा बहुत ही होशियार है लेकिन उसकी राइटिंग उतनी अच्छी नहीं है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं टीचर का बायस यहाँ पे काम करने लगता है कि जिसकी राइटिंग अच्छी है वो भले ही उतना अच्छा नहीं है, लेकिन आप उसको एक होशियार बच्चे की श्रेणी में ले आते हैं। और जिसकी राइटिंग कहीं पर भी खराब है या कहीं कुरूप है तो निश्चित रूप से आप उसको थोड़ा सा कि नहीं, इसको अभी इंप्रूवमेंट की जरूरत है, ये एवरेज है। तो जो पहला इंप्रेशन किसी भी बच्चे का पड़ता है, स्पेशली मैं अगर board exam की बात करूँ, जहाँ पे जो एग्जामिनर होता है वो बच्चे को नहीं जान रहा है, वो सिर्फ उसकी कॉपी से उसका असेसमेंट करने के लिए वहाँ पे बैठा हुआ है, तो जब पहला इंप्रेशन जो पड़ता है वो राइटिंग से ही पड़ता है। पढ़ने का काम तो वो बाद में करेगा, जो भी एग्जामिनर है, कि इसने क्या लिखा है। पहले तो वो राइटिंग देखते ही एक उसका दिमाग बन जाता है कि ये बच्चा एवरेज है, मीडियोकर है कि नहीं, बिलो एवरेज है, या फिर आप इसको ये मान सकते हैं कि हाँ ये होशियार बच्चा है। तो हमको ये मेहनत करनी बहुत जरूरी है, ये चीज समझना बहुत जरूरी है कि हमको अपने बच्चों को सबसे पहले हम इस लायक बनाएँ, उनकी राइटिंग इस तरह की रहे कि कोई भी जब उनकी कॉपी पलटे तो ये मान ले कि हाँ ये बच्चा बहुत होशियार है। ये फॉल्स नोशन, ये धारणा की राइटिंग से किसी की होशियारी या बुद्धिमानी का कोई आ, सरोकार नहीं है, कोई ताल्लुक नहीं है, कोई कनेक्शन नहीं है, आ, महात्मा गांधी के दिमाग में भी था और बाद में उन्होंने इसको रियलाइज किया कि जो खराब हैंड राइटिंग होती है, जो कुरूप लिखावट होती है, वो अधूरी शिक्षा की निशानी होती है। मैं चाहूँगी हमारे बच्चों को इस तरह की कोई समस्या ना हो। आप खुद भी देखिए अपने आप को, अगर आपकी राइटिंग सुंदर है तो अभी से मेरी तरफ से आपको ढेर सारी बधाइयां। बतौर ENGLISH टीचर आप बहुत अच्छा कर पाएँगे। और अगर कहीं आपको लगता है कि कहीं सुधार की गुंजाइश है, जो हमेशा होती है, जो हमेशा होती है, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि सुधार की गुंजाइश है तो प्लीज आप उस पर थोड़ी सी मेहनत कर लीजिए। आपकी खूबसूरत राइटिंग आपके हजारों स्टूडेंट्स के लिए प्रेरणा का कारण बनेगी, अ सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन बनेगी और बच्चे बेहतर कर पाएँगे। चलिए हम कुछ ऐसी छोटी-छोटी चीजों को देखते हैं। हम डायरेक्ट आ जाते हैं एबीसीडी के ऊपर कि ए इस तरह से होना चाहिए, ऐसा नहीं दिख रहा है तो आपका ए खराब है। सवाल ये उठता है ए किससे मिलके बन रहा है, कौन सी चीजें हैं जो ए को बना रही हैं, लाइंस। तो सबसे पहले क्यों ना हम बच्चों को लाइन ड्रॉ करना सिखाएँ।
अगर बच्चे सीधी लाइन, आड़ी लाइन, तिरछी लाइन या वो कर्व जिन्हें आप वक्र कहते हैं या क्या कहते हैं, कर्व ही कहलाते होंगे, वो Curves अगर वो प्रॉपरली ड्रॉ कर पा रहा है, अगर वो गोले अच्छे से बना पा रहा है, तो निश्चित रूप से वो बच्चा राइटिंग जल्दी सुधार पाएगा। तो कौन सी ऐसी लाइंस हैं आप खुद भी जानते हैं, लेकिन उनको ड्रॉ करने का जो सही तरीका है वो हमको बच्चों को पहुंचाना, बताना जरूरी है, करके दिखाना जरूरी है। जैसे सबसे पहले बच्चों को सिखाइए कि सीधी लाइन हम कैसे बनाते हैं। आपको बहुत लंबी सीधी लाइन बनाने की जरूरत नहीं है। अल्फाबेट्स जो बच्चा कॉपी में लिखता है वो छोटे ही छोटे होते हैं, कॉपी के साइज के होते हैं। तो आपको उसी आधार पे कि बच्चों की राइटिंग कॉपी में कितनी बड़ी लिखे तो साफ दिखे, अच्छा दिखे, किस तरह से गैप है, इसको किस तरह से करना है, ये आपको सिखाना है। तो आप उनको सिखाइए कि किस तरह से वो Standing लाइन बनाएंगे, ठीक है। आप बनवाइए उनसे Standing लाइन, कई Standing लाइन बनवाइए कि सीधी लाइन बच्चा खींच पा रहा है। और सीधी लाइन बनाते समय आप उसको बताइए कि जब वो सीधी लाइन ड्रॉ करे तो ऊपर से नीचे उसका हाथ आना चाहिए। आप देखिए कहीं आपका बच्चा नीचे से ऊपर की ओर तो नहीं ले जा रहा है, और अगर वो ऐसा कर रहा है तो उसे मना कीजिए, ऐसा वो ज्यादा दूर तक नहीं अच्छा बना पाएगा। इसलिए लाइन को उसको सिखाइए कि लाइन ड्रॉ करते समय उसका हाथ ऊपर से नीचे की ओर आए, ठीक है। एक हो गई सीधी लाइन, दूसरी है स्लीपिंग लाइन। इसको हम Standing लाइन या स्ट्रेट लाइन भी बोलते हैं। इसके बाद आ जाती है स्लीपिंग लाइन। ये स्लीपिंग लाइन भी जब बच्चा ड्रॉ करे तो आप उसको ध्यान दीजिए कि वो बाएं हाथ की ओर से दाहिनी हाथ की ओर लेके जाए। जैसे ये लेफ्ट है तो यहां से शुरू करे और उसको राइट की तरफ लेके जाए। अगर बच्चा उल्टा ड्रॉ कर रहा है तो आप उसको वहां पे रोक दीजिए कि नहीं ये गलत है तरीका। थोड़ा सा केयर कीजिए कि बच्चा ऊपर से नीचे और लेफ्ट टू राइट इस तरह से ड्रॉ करे, ठीक है। इसके बाद आप ये हो गई हमारी Standing लाइन और स्लीपिंग लाइन। अगर बच्चा इसको स्ट्रेट सीधा खींच पा रहा है, उसका हाथ अगर नहीं कांप रहा है, तो ये मान के चलिए कि उसकी प्रैक्टिस इसकी अच्छी हो गई है। और अगर ऐसा बच्चा नहीं कर पा रहा है तो प्लीज इसकी प्रैक्टिस कराइए। जिन चीजों को हम बहुत छोटा समझ के और बहुत ट्रिवियल समझ के छोड़ देते हैं कि इसका कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, वही चीजें बाद में अपना बहुत खराब इंपैक्ट राइटिंग के ऊपर इन्हीं चीजों का पड़ता है। तो प्लीज इसको थोड़ा सा ध्यान देंगे कि बच्चा लाइन खींचते समय ध्यान दें, जो मैंने बताया कि ऊपर से नीचे की ओर लाए, ठीक है। इसी तरह से जब वो आड़ी लाइन खींचे या जिसे आप कहते हैं स्लीपिंग लाइन, तो वो स्लीपिंग लाइन उसकी लेफ्ट से राइट की ओर जानी चाहिए, ठीक है। करवाइए उससे प्रैक्टिस करवाइए।
और बोल के करवाइए, standing line, sleeping line, standing line, sleeping line, ठीक है। Standing लाइन खड़ी हुई, अब स्ट्रेट लाइन नहीं बोल पा रहा है, Standing लाइन तो बोलेगा, स्लीपिंग लाइन, लाइन सो रही है तिरछी, लेटा दिया आपने उसको। इसी तरह से आप उसको स्लांटिंग लाइन की प्रैक्टिस कराइए, जो भी ऊपर से नीचे की ओर आएगी इस तरह से, ये देखिए, ये, ठीक है, ऐसे ड्रॉ कराइए। बड़ा यूजलेस लगता होगा आप लोग को, लेकिन ये जब आप इसका असर देखेंगे तो आपको खुद पता चलेगा कि बच्चा अच्छा कर पा रहा है। अगर उसका हाथ यहाँ पे ऐसे लाने में ऐसे ऐसे कांप रहा है तो वो कहाँ से ड्रॉ कर रहा है, अच्छा आप ये बताइए, ठीक है। दूसरी चीज, आपने इस तरह से स्लांटिंग लाइन बनवाई, इसको आप इस, इस तरह से भी बनवाइए, ऐसे, ये, ये प्रैक्टिस करवाइए उनसे। देखिए आपका बच्चा स्ट्रेट ड्रॉ कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है, ठीक है। इसमें भी आपको इस चीज का ध्यान देना है कि आपके हाथ का मूवमेंट जो है वो ऊपर से नीचे आएगा। अगर बच्चा इस तरह से बना रहा है तो ये यूजलेस है, ये यूजलेस है, ये किसी काम का नहीं है, ठीक। तो ये चीजें हैं, किस तरह से आपको करना है, दो तीन चीजें आपको क्लियर हो गई। आपके बच्चे का हाथ ऊपर से नीचे, ये खुद भी आप प्रैक्टिस में लीजिए। अगर आप ऐसा खींच रहे हैं तो आप गलत कर रहे हैं, तो प्लीज इसको ध्यान देंगे कि ये ऐसे ऊपर से नीचे, टॉप टू बॉटम आपको लेना है, ठीक है। इधर की लाइन आप खींच रहे हैं, स्लीपिंग लाइन, ये इस तरह से आएगी। आप लेफ्ट से राइट की ओर जा रहे हैं, ठीक है, करके देखिए एक बार। उसके बाद जब आप स्लांटिंग लाइन बना रहे हैं तो उसमें भी आपको ध्यान देना है कि वो इस तरह से ऊपर से नीचे, ऊपर से नीचे, ये ये प्रैक्टिस आपको करनी है और अपने बच्चों से करवानी है। ये दोनों डायरेक्शन में हम इस तरफ से भी करेंगे, दूसरे साइड से भी करेंगे, ठीक है। हम इस तरह से बच्चों को एंगल्स बनाने का एक ट्रेनिंग दे रहे हैं। हमारे जो लेटर्स हैं, अल्फाबेट्स हैं, उनमें इन लाइंस की जरूरत पड़ती है, ये आपको पता है अच्छी तरह से। अगर वो बच्चा स्ट्रेट बना पा रहा है, सीधा बना पा रहा है, तो निश्चित रूप से उसकी राइटिंग पे इन चीजों का फर्क पड़ेगा। इसके अलावा जो दूसरी चीज जरूरी होती है वो होते हैं Curves. अब Curves को कैसे ड्रॉ करना है ये देखिए। जैसे आपको यहां से बनाना है, ये Curves को आप ऐसा घुमाएंगे, ठीक है, ये ये आप इस तरह से Curves बनवाइए बच्चों से, ऊपर से ऐसा घूम के नीचे, ठीक है। इस बीच में बच्चे को अपना हाथ नहीं उठाना है, आप उसको ये सिखाइए कि वो बच्चा हाथ नहीं उठाएगा। अगर वो तोड़ तोड़ के बना रहा है ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, निश्चित रूप से डिस्टॉर्ट करेगा, वो फिगर जो वो बनाएगा वो अच्छा नहीं बनेगा। तो आप इस चीज की प्रैक्टिस कीजिए कि जो बच्चा बनाए वो बिल्कुल बराबर ऐसे। हमने ये एक साइड में किया, अब इसको ऑपोजिट में करते हैं इस तरह से, ये ऐसे बनवाइए बच्चों से, इसमें फिर ऊपर से नीचे आ रहा है, ठीक है, ये करवाइए, ठीक है। इसके अलावा इनको इस डायरेक्शन में भी हम करवाएँगे ऐसे, ये देखिए, ये देखिए बच्चे कैसा कर रहे हैं, इस तरह से करवाइए। इसको हम इसके ऑपोजिट डायरेक्शन में भी लेते हैं ऐसे। क्या उनका कर्व सुंदर बन रहा है? आप देखिए जरा, क्या वो कर पा रहे हैं इस तरह को? क्योंकि ये थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, आपके लाइंस की तुलना में ये थोड़े से मुश्किल होते हैं, लेकिन इनको करवाइए। अगर ये बच्चा ब्यूटीफुली ड्रॉ कर पा रहा है तो निश्चित रूप से उसके लेटर्स अच्छे बनेंगे, उसके अल्फाबेट्स अच्छे बनेंगे। ये एक चीज हो गई। इसके अलावा आपको जिन चीजों पे और गौर करना है, एक समस्या और हमारे सामने आती है, जब स्पेशली जब हमारे बच्चे छोटी कक्षाओं में होते हैं, हम देखते हैं हमारा बच्चा जो है वो अल्फाबेट को रिकॉग्नाइज नहीं कर पा रहा है। तो इसके लिए हम बार-बार एक ही तरीके से अल्फाबेट्स उससे बनवाते हैं। जैसे ये ए है, ठीक है, ये ए, अब हम बार-बार बच्चे को इसी तरह का ए दिखा रहे हैं, तो उसने ये सीख लिया कि उसका सीधा ए कैसा होता है। एक बार इस ए को उल्टा कर दीजिए, आप ये समझाइए ये सीधा ए है। अब आपको लगता है आपका बच्चा ए सीख गया, तो आप थोड़ा सा इसको पैटर्न को चेंज कर दीजिए, ठीक है, आप इसको इस तरह से लिख दीजिए, ये, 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 ये और ये। अब बच्चा पहचाने कि सही ए कौन सा है। अब अगर आपका बच्चा सही ए पहचान लेता है तो हम ये मान लेंगे कि उसको अल्फाबेट का रिकॉग्निशन है। ये प्रैक्टिस करके देखिए, सही ए बी सी डी लिखना, और अगर आप कई उसमें कुछ ऐसे उल्टे या अपसाइड डाउन करके वर्ड्स बना देते हैं तो क्या उसको वो बच्चा समझ पाता है, पिक आउट कर पाता है, सेलेक्ट कर पाता है कि सही कौन सा है? अगर नहीं कर पा रहा है यानी उसको अभी लेटर्स का आइडेंटिफिकेशन नहीं है। मैंने देखा है बी और डी सबसे ज्यादा कंफ्यूजिंग होते हैं, और एन, बी में ये अगर मान लीजिए ये बी आप बना के दे रहे हैं, ये बच्चा पहचान लिया, लेकिन क्या वो बच्चा इस तरह से जब आप बी लिख रहे हैं, ये और ये और ये, तो बच्चा सही बी को निकाल पा रहा है इसमें से कि सही बी कौन सा है? अगर वो निकाल पा रहा है इसका मतलब वो समझ रहा है, वो जान रहा है, वो पहचान रहा है। और अगर वो नहीं निकाल पा रहा है इसका मतलब कि वो नहीं जान रहा है। तो ये प्रैक्टिस भी आपको उससे करवानी है। लेटर्स को घुमा दीजिए, सही भी रहे और गलत भी रहे। देखिए आपका बच्चा सही पहचान पा रहा है कि नहीं पा रहा है। हमें यह लगता है कि नहीं, ये बहुत कॉमन सी चीज है और हमारे बच्चे जानते हैं। एक बार ऐसा करके देखिए कितने बच्चे उसमें से पहचान पा रहे हैं, और नहीं तो अभी भी उनको प्रैक्टिस की जरूरत है। इसके अलावा एन, ये एन, ठीक है, अब इसको भी आप घुमा दीजिए, कोई जरूरी नहीं कि जैसा लिखा है वैसे ही ऐसे कर दीजिए। देखिए आपका बच्चा पहचान पा रहा है कि नहीं, या इसको ऐसे कर दीजिए। ये इन सारे एन में से सही एन अगर वो निकाल पा रहा है तो बहुत अच्छी बात है, उसको एन मालूम है। ये देखिए, मैंने कई बच्चों को सेवेंथ एट्थ लेवल पे ऐसा एन लिखते हुए देखा है। कहां कमी है? ये सोचने वाली बात है कि हमारा बच्चा इस एन और ये एन जो दूसरा है जिसे उल्टा बनाया गया है, अगर इसमें बच्चा फर्क नहीं कर पा रहा है तो कमी कहां पे है, ये बताइए। सीधी सी बात है कि बच्चे को अंदाज सिर्फ इतना है कि दो Standing लाइन के बीच में एक लाइन स्लांटिंग होती है। अब उसका सही डायरेक्शन उसको नहीं मालूम है कि वो लेफ्ट टू राइट जाती है कि राइट टू लेफ्ट जाती है, तो वो गलती कर देता है। तो हमको इस चीज को ये भी उनके दिमाग में अच्छी तरह से बैठानी है और इसके लिए आपको ये प्रैक्टिस करनी पड़ेगी जिससे वो अच्छी तरह से अल्फाबेट्स को रिकॉग्नाइज कर सके। आप खुद सोचिए, किसी बच्चे ने बहुत बढ़िया आंसर लिखा है लेकिन उसके सारे एन इस तरह के बने हुए हैं, आप क्या नंबर देंगे उसको बताइए? खुद ही आपको लगेगा कि नहीं, जब ये एन नहीं पहचान रहा है तो या तो इसने किसी की नकल मारी है या ये रट के आ गया, आप उसे नंबर नहीं देंगे। तो ये छोटी छोटी सी चीजें हैं जिसपे हमको थोड़ी मेहनत की आवश्यकता है, और लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ग्रामर और टेक्स्ट बुक की नॉलेज और क्वेश्चन आंसर्स, वो सारी चीजें बिल्कुल अलग हैं। ये बहुत जरूरी, अगर ये नहीं कर पा रहा है बच्चा तो वो आगे की सारी चीजें यूजलेस है, नहीं कर पाएगा। करेगा भी तो वो कहीं आ, कोई चीज उसमें कोई इंप्रूवमेंट नहीं दिखने वाला आपको, ये सब अगर गलत वो कर रहा है तो। एक समस्या और मैंने देखा है, ये तो आपको क्लियर हो गया कि इस तरह से ये जो हमने दो तीन एग्जाम्पल्स लिए हैं, आप सारे जो अल्फाबेट्स हैं उनको चारों डायरेक्शन में घुमा दीजिए और उसके बाद देखिए कि बच्चा वैसा कर पा रहा है कि नहीं, सही अल्फाबेट जैसा बनना चाहिए उसका रिकॉग्निशन उसको हो पा रहा है कि नहीं हो पा रहा है। और अगर नहीं हो रहा है तो फिर आपको वहां पे अपना दिमाग लगा के एक्सरसाइज उसके लिए तैयार करनी पड़ेगी, किस बच्चे को कहां से दिक्कत आ रही है, और वो फिर प्रैक्टिस आपको करानी पड़ेगी।
मैं एक बात आपको बता दूं कि इसमें डांट देंगे अगर आप बच्चे को, या बहुत ज़्यादा पनिशमेंट दे देंगे कि तुमको लिखना नहीं आता, या आप उसको क्लास के सामने बहुत ज़्यादा अगर इंसल्टेड फील करा देंगे तो उससे वो बच्चा और ज़्यादा ख़राब होता चला जाएगा। आप ये मत सोचिएगा कि उसमें कहीं इंप्रूवमेंट आने की गुंजाइश है। जब इस तरह से कोई बच्चा नहीं कर पा रहा है, इसका मतलब कि आपको उसको और टाइम स्पेयर करना पड़ेगा और उसको कहीं पे आपकी एक्स्ट्रा केयर की ज़रूरत है। उसको पास में बैठाइए, उसकी कॉपी लीजिए, उसकी कॉपी में अपने हाथ से बनाइए और उसको समझाइए, उसको बताइए, अलग से बताइए। आपका खास अटेंशन मांग रहा है वो, और हो सकता है आपके बाकी बच्चों से वो आगे निकल जाए। थोड़ा सा सिंपैथी, अफेक्शन देते हुए अगर आप उस बच्चे को समझाएंगे तो निश्चित रूप से वो बच्चा ज्यादा कर पाएगा। ये है कि आपकी CLASSROOM टीचिंग में किसी भी कारण से हो सकता है वो बच्चा शाई है, या उस वो बच्चा अपनी प्रॉब्लम नहीं बता पा रहा है, या कुछ उसको दिक्कत है जिसके कारण वो बाकी बच्चों के बराबर नहीं है। कोई भी कक्षा का बच्चा हो, कितनी भी हायर क्लास हो, कितनी भी लोअर क्लास है, कोई बच्चा अगर उस स्टैंडर्ड को मेंटेन नहीं कर पा रहा है जो वो कक्षा उससे डिमांड करती है, इसका मतलब कि उसको टीचर की एक्स्ट्रा केयर की जरूरत है। और ये हम भी जानते हैं कि जो हमारे बच्चे हैं उनके घरों में इस तरह का वातावरण नहीं है कि कोई उनको घर में अच्छी तरह से पढ़ा सके या बता सके। तो यहां पे आपकी जिम्मेदारी, आपकी भूमिका, आपका रोल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये सोच के छोड़ देना कि मेरे कक्षा में अगर 20 बच्चे हैं तो उसमें एक ही या दो ही बच्चे इस तरह के हैं, बाकी 18 बच्चों को मैंने बहुत होशियार बना दिया है। मैं आपसे ये कहूंगी कि वो 18 बच्चे जो होशियार हैं उनको आपकी आवश्यकता शायद ना पड़े, वो आगे कर लेंगे खुद ही, लेकिन वो दो बच्चे वहीं के वहीं रह जाएंगे और वो आपकी सफलता से ज्यादा आपकी विफलता की कहानी कहेंगे। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर इस तरह का कोई बच्चा है, ऐसा मत सोचिएगा कि मेरे स्कूल में ऐसे बच्चे नहीं हैं, मेरे स्कूल में भी यही इस तरह के बच्चे हैं और उनको प्रॉब्लम है, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है। लेकिन अब मैं ये तो नहीं कह सकती कि मैं वो मेरे बच्चे हैं तो मैं छोड़ दूं उनको कि भाई अब मैं नहीं, तुम लोगों के साथ मैं कोई काम नहीं कर सकती। करना पड़ता है, जितने दूर तक वो चल पाएंगे उतने दूर हम उनको चलाएं तो एटलीस्ट हो सकता है उसमें कोई मंदबुद्धि हो, डिसलेक्सिया का शिकार हो, ऐसा भी हो सकता है, लेकिन हमारी कोशिश जारी रहनी चाहिए। दूसरी चीज एक और जो मैं आपको खास बात बताना चाह रही थी वो ये, हम बात कर रहे थे लाइंस और Curves की। हम अगर ऐसे ही लाइंस और Curves किसी ब्लैंक पेपर पे या स्लेट पे बनवाते हैं तो उससे जो लेटर्स का प्रपोर्शन है वो क्लियर नहीं हो पाता कि लेटर्स जो है वो कॉपी में किस साइज के बनने चाहिए। इसके लिए एक विशेष कॉपी आती है जिसमें ऐसे ग्रिड्स बने हुए होते हैं, ठीक है। आप लोगों ने शायद देखा भी हो या आप लोग MATHEMATICS के लिए टेबल बनाने के लिए इसको यूज भी करते हो, ठीक है। नहीं करते हैं तो आप स्टेशनरी में जाएंगे, बहुत इजीली अवेलेबल होती है कॉपियां, इसमें ऐसे ग्रिड्स बने हुए होते हैं, ठीक है। आप इन ग्रिड्स के भीतर बच्चों से Standing लाइन और Sleeping lines को बनवाइए, उससे किस प्रपोर्शन में कितनी बड़ी Standing या स्लीपिंग लाइन या स्लांटिंग लाइन या Curves बनाने हैं, ड्रॉ करने हैं, ये चीज बच्चे को क्लियर हो जाएगी। ठीक है, जैसे आप बोलिए कि आपकी जो स्लांटिंग लाइन है वो इसी कर्व के अंदर रहे और इस साइज में बने। ठीक है, आपकी Standing लाइन इसी ग्रिड के अंदर, ये जो चौकोर बना हुआ है इसी के अंदर ही आनी चाहिए। ठीक है, आपने मतलब आपको ये सिखाना है कि वो लाइन का साइज कितना बड़ा रहे, उससे बाहर ना निकले, उससे टच ना करे उसकी जो किनारे की बाउंड्री है। इसी तरह से आप Curves भी बनवाएँ तो वो Curves भी उसी के अंदर आने चाहिए। इससे बच्चों को प्रपोर्शन का पता चलता है कि हमको बनाना है तो कितना बड़ा बनाना है। ठीक है, ये देखिए ऐसे। अगर ये कॉपी आपको बड़ी आसानी से मिल जाती है तो इस कॉपी को ले लीजिए या बच्चों को बता दीजिए। एक बार आप एक कॉपी लेके आएँगे, आप चाहें तो उसके पन्ने जैसे मैंने किया था आप डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं क्लास में कि ये ग्रिड वाली कॉपी है, एक बार आप लेके जाइए, बच्चा खुद भी ले लेगा, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। ठीक है, और अगर इस पे बच्चा प्रैक्टिस करता है तो उसको साइज का पता चलता है कि हमको कितने साइज तक जाना है, उस साइज से बाहर हमको नहीं निकलना है। ठीक, नेक्स्ट थिंग, मैंने एक चीज और महसूस की है कि हमारे बच्चे, बहुत सारे बच्चे बहुत क्लास में एबीसीडी नहीं जानते हैं। यानी आप उनको बीच से कोई अल्फाबेट पूछेंगे ये क्या है तो वो एबीसीडी पढ़ना शुरू करते हैं, एबीसीडी से वहाँ तक पहुँचेंगे, फिर बनाएँगे कि ये जो है ये एफ लिखा है या जी लिखा है। क्यों हम अपने एबीसीडी को ए से ही स्टार्ट करते हैं? <coughs> कभी-कभी चेंज कर दीजिए, आप ए से मत स्टार्ट कीजिए, ई से स्टार्ट कीजिए, जी से स्टार्ट कीजिए और उसके बाद लिख के दिखाइए, दिखाने बोलिए कि चलो अब लेके आओ इसको पूरा वहाँ तक, जी पहुँचते तक, ऐसा करवाइए। इसके अलावा अगर आपको सीक्वेंस सिखाना है बच्चों का कि किस ऑर्डर में अल्फाबेट्स आते हैं ए बी सी डी, आप दो लेटर के बीच का लेटर गायब कर दीजिए, जैसे आप डी बीच का छोड़ दीजिए एफ, चलिए बच्चा भरे इसमें बीच में क्या आएगा, या फिर जी एच किनारे का छोड़ दीजिए क्या आएगा। ये प्रैक्टिस करवाइए बच्चों से। पहले एक लेटर मिस कीजिए, उसके बाद आप दो तीन लेटर बीच के मिस कर दीजिए। हमेशा अपनी एबीसीडी को ए से ही जब आप शुरू करेंगे तो बच्चे को ये लगेगा कि हर बार जो एबीसीडी लिखी है उसमें ए से ही शुरू हुआ है, ठीक है, और वो फर्स्ट लेटर को ए पढ़ेगा। तो हम इसको थोड़ा सा थोड़ा सा चेंज करते जाएँ, थोड़ा सा इनोवेटिव हो जाएँ। मत ए से शुरू कीजिए, बी से शुरू कीजिए, एंड ए पे कीजिए, एक बार करके तो देखिए, फिर देखिए आपका बच्चा बी को पहचान रहा है कि बी आपने लिखा है, उसको वो ए पढ़ रहा है।
और अगर वो बच्चा पढ़ पा रहा है कि जो फर्स्ट लेटर है वो ए नहीं बी है, तो आप मान लीजिए कि आपके बच्चे को, आपके स्टूडेंट्स को ए बी सी डी अच्छी तरह से आती है। फिर जैसा मैंने बताया ये फिलअप, तो आप दो लेटर लिख के बीच का लेटर छोड़ दीजिए, बाद के दो लेटर लिख के सामने का लेटर छोड़ दीजिए, लास्ट का लेटर छोड़ दीजिए, फिर इसमें आप गैप बढ़ाते चले जाइए, बीच के तीन चार लेटर मिसिंग कर दीजिए, बच्चा भरेगा। अगर इस तरह की सारी प्रैक्टिसेस आपका बच्चा अच्छी तरह से कर पा रहा है, इसका मतलब हम ये मान सकते हैं कि उसको ए बी सी डी के बारे में पूरी नॉलेज है। एक समस्या और जो मैंने देखी है बच्चों के साथ में, वो ये कि कैपिटल्स के बीच बीच में स्मॉल्स, कैपिटल्स, स्मॉल्स के बीच बीच में वो कैपिटल्स डालना शुरू करते हैं। हमको सेंटेंस बिगिन करना है, वहां पे हम कैपिटल डाल रहे हैं। अब वो कोई एक शब्द भी लिख रहा है, टेबल ही लिख रहा है। अब जैसे उसको टेबल लिखना है तो यहां बनाया टी, उसके बाद आ गया बी, या इस तरह से टी ए बी, फिर एल छोटा आ गया, फिर ई बड़ा आ गया। ये इस तरह की गलतियां भी बच्चे करते हैं। यानी उनको अपर केस और लोअर केस यानी स्मॉल और कैपिटल्स का भी ठीक से नॉलेज नहीं है। तो प्लीज इस चीज को भी आप थोड़ा सा ध्यान देंगे कि बच्चे को मालूम होना चाहिए कि कहाँ हमको कैपिटल का यूज करना है और उसके आगे कहाँ पे हमको स्मॉल्स का यूज करना है। और स्मॉल्स के बीच में बच्चा कैपिटल क्यों डाल रहा है, क्या दिक्कत है? क्या वो इस बी के लोअर केस को नहीं जान रहा है या ई के लोअर केस को उसको नहीं मालूम कि टी के बाद ए बी इस तरह से स्मॉल लिखा जाता है, एल इस तरह से स्मॉल आता है और ई इस तरह से स्मॉल आता है? ये बच्चे को पता है कि नहीं? जरा देखिए। तो ये छोटी-छोटी चीजें हैं जो आपको ध्यान देनी है, तब जाके हम उम्मीद करेंगे कि हमारे बच्चे सही ENGLISH लिख पाएंगे। ये बिल्कुल फाउंडेशन है, इसको आपको पहले मजबूत बनाना है, उसके आगे ही इमारत खड़ी होगी। तो प्लीज मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि जो चीजें हमारे बच्चों के हैंडराइटिंग को ठीक करने के लिए इंपॉर्टेंट हैं, उनके अल्फाबेट रिकॉग्निशन के लिए ज़रूरी हैं, उनके स्मॉल और कैपिटल के रिकॉग्निशन के लिए ज़रूरी हैं, प्लीज़ ये काम सबसे पहले कीजिए। चाहे आप किसी भी कक्षा को पढ़ाते हो, ये सोच के कि बच्चा जानता है और बाद में जब हम फर्स्ट यूनिट टेस्ट लेते हैं और उसके बाद उसकी कॉपियों को देखते हैं तो हमको ढेर सारी मिस्टेक्स मिलती हैं और उस समय तक हमारा कोर्स इस पोजीशन पे आ जाया रहता है कि हम बहुत ज़्यादा इस पे प्रैक्टिस नहीं कर पाते। अभी आपके पास में बहुत समय है, कोर्स किसी भी कक्षा का इतना ज़्यादा ना हो, नहीं होता कि वो एक सेशन में कंप्लीट ना हो, बहुत आसानी से होता है। लेकिन कोर्स शुरू करने के पहले ये चीज का टेस्ट आप अपनी कक्षा में जरूर ले लीजिए। अगर आपको लगता है कि किसी पर्टिकुलर बच्चे को इस तरह की प्रॉब्लम है तो आप अपना कीमती समय उसको जरूर दीजिए, एक्स्ट्रा उसके साथ थोड़ी सी मेहनत कीजिए, जिससे बच्चे, बच्चा जो है वो बिना किसी इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स के कि मैं बाकी बच्चों से कम जानता हूं, वो अच्छी तरह से आके कक्षा में बैठ के अच्छी तरह परफॉर्म कर पाए।
ठीक है, मैं समझती हूँ आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा जो भी मैं कहना चाह रही हूँ। इससे भी बेहतर अगर कोई सुझाव आपके पास है, जो कोई चीज़ हमसे छूट गई होगी, तो please let us know. See you in the next class.